नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra. JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। अब देखिए, Kejriwal एंड कंपनी शराब घोटाले के बाद से ही जिस तरीके का सफेद झूठ जनता के अंदर परोस रही थी, आज खुद हाई कोर्ट ने ही Kejriwal की पोल खोलकर रख दी। पोल इसलिए भी खोल दी और हाई कोर्ट इसलिए जरूरी था कि कोई भी पार्टी अगर Kejriwal पर आरोप लगाती तो Kejriwal एंड कंपनी पहले ही अपने सभी लोगों को सर्टिफिकेट बांट चुकी है, कट्टर ईमानदार का, कट्टर देशभक्त का, शहीद भगत सिंह के वंशज का, ये सारे सर्टिफिकेट पहले ही बांट चुके हैं, इसलिए Kejriwal तो झूठे हो ही नहीं सकते थे। लेकिन सबसे बड़ी बात ये हुई कि आज हाई कोर्ट ने Kejriwal की सारी पोल पट्टी खोल दी और हाई कोर्ट ने ये जो पूरा आज एक एक पॉइंट पर जो बोला है उसके पीछे हाई कोर्ट की एक बड़ी रणनीति भी रही है, क्योंकि उन्हें पता है कि ये जो अरविंद Kejriwal एंड कंपनी है ये कितनी बड़ी झूठी और मक्कारों की मंडली है, क्योंकि ये हर बात पर एक नया सवाल झूठ मूठ खड़ा करने की जो कोशिश करते हैं उसको आज जमीन पर धराशायी करना बेहद जरूरी था। तो आज कोर्ट ने एक एक सवाल का जवाब पॉइंट टू पॉइंट दिया है, यानी कि कोर्ट ने ऐसी कोई बात नहीं छोड़ी जिस पर ये सवाल उठाते थे और उस पर ये झूठ बाहर आकर जो बोलते थे उन सभी को आज ध्वस्त कर दिया पूरी तरीके से। देखिए, सबसे बड़ी बात यह थी, ये लगातार कहा करते थे कि हम एक भी पैसा नहीं बरामद हुआ है। आज कोर्ट ने बिल्कुल क्लियर किया, हाई कोर्ट ने किया, मैं हम और आप नहीं कर रहे हैं, हाई कोर्ट ने बिल्कुल साफ तौर पर क्लियर किया कि देखिए जो पैसा नहीं मिलता है, ऐसा नहीं है कि क्राइम नहीं हुआ है, ये पैसे पैंतालीस हजार पैंतालीस करोड़ रुपया जो गोवा चुनाव में गया था उसकी ईडी ने पूरी लिस्ट सौंपी है, किस किस को कितना पैसा मिला, कहां कहां खर्च हुआ, किस तरीके से खर्च हुआ। ये ये जो दुर्गेश पाठक है, विजय नायर है, विजय नायर प्रभावी प्रभारी था, दुर्गेश पाठक वहां पर पैसे की रिसीविंग लेता है और दूसरे जो वहां पर काम करने वाले लोग थे चुनावों में उनको बांटता है। ये सारी चीजें ईडी ने एक के बाद एक पेपरों में रखी है। इसके अलावा उन सभी लोगों के बयान है जिनको पेमेंट कैश में किया गया था, यानी कि जो शराब घोटाले का 100 करोड़ रुपया था उसको पूरा चुनावों के अंदर ठिकाने लगा दिया था, जिनमें से 45 करोड़ रुपया गया था गोवा चुनाव में। इसके सबूत ईडी ने रखे हैं।
अब आते हैं अप्रूवर की बात। देखिए, आज कोर्ट ने बिल्कुल साफ कहा, फटकार लगाते हुए कि भैया ये तो सौ साल पुराना कानून है, ये आज का कानून सिर्फ आप ही के लिए थोड़ा बदला गया है कि आप बार-बार सवाल उठाते हैं। तो इसमें जो अप्रूवर है वो यानी कि सरकारी जो गवाह होता है, सिर्फ सह अभियुक्त, हम आपको पहले भी ये बात बता चुके हैं कि जो सह अभियुक्त होते हैं उन्हें सरकारी गवाह यानी कि अप्रूवर बनने का अब एक मौका उनके पास होता है और वो अदालत के सामने यानी कि जो ईडी ने जो बयान लिए थे उन बयानों की बात नहीं कर रहे हैं। ईडी ने जो बयान अप्रूवर के आईपीसी की धारा एक के तहत कराए थे जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने, उसमें अरविंद Kejriwal का नाम इन अप्रूवर्स ने लिया है। तो इसमें आ, ऐसा नहीं है कि इनको अरविंद Kejriwal के पास बा, बारे में पहले गवाही कराई गई और उसके बाद इनको अप्रूवर बना, ये सब नहीं था। इसको भी आज कोर्ट ने क्लियर कर दिया है। इसके अलावा जिस तरीके से आज आ, सरकारी गवाहों पर बार-बार ये उंगली उठा रहे थे, उनको भी उन्होंने पूरी तरीके से कोर्ट ने नकारते हुए कहा कि इन, इसकी कोई मतलब नहीं है, जिस तरीके का ये झूठ बोल रहे हैं। जांच और पूछताछ के मामले में जिस तरीके से बार-बार कहते थे ये कि देखिए चुनाव से पहले, एन पहले ये कार्रवाई कराई गई है ताकि Kejriwal चुनाव में हाजिर ना हो। आप समझिए, अक्टूबर महीने में पहला सम्मन अरविंद Kejriwal को आता है और अक्टूबर से उन्होंने नौ सम्मन को नजरअंदाज कर दिया, वो ईडी के पास गए नहीं। सबसे पहले वो भाग गए मध्य प्रदेश और राजस्थान में चुनाव का बहाना बनाकर, इसके बाद वो कहीं और चले गए, पंजाब चले गए, विपयासना पर चले गए, जहां पर उन्होंने आतंकवादियों से मीटिंग की। तो ये सारे जिस तरीके से वो बचते घूम रहे थे, आज कोर्ट ने उस बात को माना है। कोर्ट ने कहा कि ये आज का मामला नहीं है और ना ही आपको चुनावी किसी कारण से गिरफ्तार किया गया है, पकड़ा गया है। ईडी के पास सबूत थे, ईडी कार्रवाई कर रही थी और उन्होंने अपनी कार्रवाई की है, जिसको जो न्याय संगत है, कानून संगत है। तो इसलिए इस, इस पर भी इन्होंने मुंह बंद कर दिया। और जो ये जो पूरी याचिका थी, इस ये लगाई गई थी जमानत के लिए नहीं थी ये कोर्ट के अंदर। कोर्ट ने ये भी क्लियर किया, ये, ये जो, जो जमा लगाई गई थी याचिका, ये उनकी रिमांड और हिरासत को लेकर थी। तो उस पर आज एक एक करके पॉइंट टू पॉइंट जिस तरीके ने सारी चीजें रखी गई। ईडी का ने जो आरोप लगाया, उन्होंने कहा कि इस पैसे का इस्तेमाल गोवा चुनाव के अंदर हुआ है और उसके उसके साथ जो सबूत थे वो भी कोर्ट के सामने रखे। ईडी ने बाद में कहा कि क्योंकि पार्टी के संयोजक अरविंद Kejriwal हैं, आम आदमी पार्टी के संयोजक हैं अरविंद Kejriwal, और अरविंद Kejriwal अगर इस घोटाले में लिप्त थे और इस घोटाले को इसकी रिश्वत ले रहे थे और पार्टी के पास भी ये रिश्वत का पैसा आया था, इसका मतलब जो पीएमएलए की धारा 70 है, यानी कि जो ईडी है, उसने आम आदमी पार्टी को एक तरीके से कंपनी के रूप में देखा है, यानी कि अरविंद Kejriwal को जो पैसा गया रिश्वत का वो पार्टी को भी गया, तो पार्टी भी अब बहुत जल्दी पार्टी का भी काम तमाम होने वाला है, सिंबल कैंसिल होगा, चुनाव आयोग उससे सिंबल खरीद छीन लेगा और आम आदमी पार्टी का नाम भी छीन लिया जाएगा। यानी कि बहुत जल्दी अब ये जो भ्रष्टाचारी जो लोग थे ये सड़क पे आ जाएँगे। सड़क पे तो वैसे भी रहते हैं, धरना प्रदर्शन करते हैं, लेकिन अब ये बिल्कुल सड़क पे आ जाएँगे। दिल्ली की जनता इनको अब और मौका नहीं देगी। शरत रेड्डी के, राघव रेड्डी और शरत रेड्डी रेड्डी के बारे में भी हाई कोर्ट ने आज कहा कि इनके बयान जिस वक्त दर्ज किए गए उस वक्त कोई ऐसा मामला नहीं था, यानी कि ये अप्रूवर बने और इनको अप्रूवर बनने का कोर्ट पूरा कोर्ट के अंदर एक पूरा प्रावधान है। हाई कोर्ट ने इस बात पर भी मोहर लगा दी कि अप्रूवर गलत थे, क्योंकि हाई कोर्ट का मानना है कि अप्रूवर का बयान ईडी का नहीं होता है, बल्कि अप्रूवर का बयान धारा आईपीसी की धारा वन सिक्सटी फोर, एक सौ चौसठ के तहत जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने लिया जाता है और जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो आप अगर आरोप लगाते हैं तो आप इसका मतलब अदालत पे आरोप लगा रहे हैं। तो आज पूरी तरीके से धोखे रख दिया आ, आ, जो आ, आम आदमी पार्टी है और अरविंद Kejriwal एंड कंपनी है, उसको आ, खुद किसी को जरूरत नहीं पड़ी। कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने आज अरविंद Kejriwal एंड कंपनी की सभी झूठी बातों की पोल खोल कर रख दी और जिस तरीके से जनता को ये भ्रमित कर रहे थे उसके एक एक करके हर बात से पर्दा उठा दिया। सोचिए कि अगर कोर्ट कह रहा है, ये हम नहीं कह रहे, आप बहुत सारे लोग ये सोच सकते हैं कि हम ये खबर दे रहे हैं तो हर किसी पर आजकल ये, क्योंकि आम आदमी पार्टी की प्रथा ऐसा सब पे लांछन लगाना, लेकिन असल बात ये है कि हाई कोर्ट ने आज ये सारी टिप्पणियाँ की हैं। बहुत जरूरी है कि कोर्ट इस तरीके की पोल किसी अपराधी की या आरोपी की खोलता है, बहुत जरूरी है, क्योंकि अब इन्हें बचने के सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। हालाँकि ये ऐसे लोग हैं जो दिल्ली के टैक्स पेयर का पैसा अपनी कानूनी कार्रवाई के अंदर फूंक रहे हैं और ये उससे बाज नहीं आएँगे जब तक ये अपने पदों पर रहेंगे। तो बहुत जल्दी इनके खिलाफ बहुत तगड़ी कार्रवाई होने वाली है और हो सकता है आम आदमी पार्टी आने वाले दिनों में आपको आम आदमी पार्टी नाम ही ना रहे और झाड़ू का सिंबल भी खत्म हो जाए।
बहरहाल जो भी हो, आपको हर सच से अवगत कराते रहेंगे। सच वो जो कोर्ट की फाइलों से, जज के कंठ से निकलकर आप तक पहुंचा है। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। इसके अलावा आप अगर हमें आर्थिक रूप से मदद करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के सुपर थैंक्स बटन को दबाकर हमें आप आर्थिक रूप से मदद भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।